अब 48 साल में 8 साल तो अज्ञान दशा के रहते हैं। खाने पीने उठने बैठने में आप निकाल देते हैं। अब बच्चे कितने? 48 में से 8, 40 बचे। अब 40 में आप एक साल में यदि 4 ग्रंथ पढ़ते तो 40 साल में कितने ग्रंथ पढ़ लेते? 160। क्या सुन रहे? 160 ग्रंथ आप 40 साल में पढ़ करके प्रकांड विद्वान बन जाते। और यदि आप मन से वचन से काय से उन ग्रंथों का अध्ययन करते तो केवल ज्ञान हो जाता आपका। कितना आपने क्या किया, सिर्फ एक दिन में एक लाइन पढ़ी है और एक लाइन में 18 अक्षरों को आपने 24 घंटे में पढ़ा है। कोई ज़्यादा कोर्स नहीं दे रहे हैं आपको। 24 घंटे में सिर्फ एक लाइन पढ़ना है और एक लाइन में 18 अक्षरों को आपको याद करना है। और एक लाइन यदि आप पढ़ते और अपने जीवन में प्रतिदिन ये संकल्प लेते तो आज आप ऊपर बैठते, हम नीचे बैठते, प्रकांड विद्वान बन जाते। खैर बीती ताही विसार दे, आगे की सिद्ध ले। जो कुछ हो गई गलती, अब पहले से पदम सागर मिले नहीं, मिल जाते तो सब प्रकांड विद्वान हो जाते, चोटी के विद्वान हो। अब मिल गए हैं, अब हमने आपको बता दिया। अभी जितनी जिंदगी आपकी बची है उस जिंदगी में आप आज से ही संकल्प लें कि प्रतिदिन हम एक लाइन याद करेंगे। कर सकते हैं? कोई ऐसी महिला, ऐसा पुरुष है जो ना कर सकता हो? बहुत सहज और सरल है। 24 घंटे में एक लाइन 18 अक्षर, और किसी में 18 है, किसी में 17 है, किसी में 16 है, कोई ज़्यादा नहीं हो सकते। अब इस प्रकार से हम संकल्प ले लें प्रतिदिन, तो ये इष्टोपदेश ग्रंथ आपको 102 दिन में पूरा हो जाएगा। अभी तो हम 5 या 6 दिन में भरसक प्रयत्न करेंगे पूरा करने की। आ गई ना समझ में? हाँ, सबको बनना है प्रकांड विद्वान। संकल्प ले लो, एक लाइन, कोई भी ग्रंथ पढ़ेंगे एक लाइन याद करेंगे। 24 घंटे में उसको याद करो, उसका चिंतन करो, उसका मनन करो और उसको जीवन में धारण करने का प्रयास करो। तो कल हमने 5 गाथाएं आपको पढ़ाई थी। पहले में मंगलाचरण हमने पढ़ा, मंगलाचरण में परमात्मा को याद किया। दो, परमात्मा को याद करते समय परमात्मा में कितने गुण होना चाहिए? 3 गुण होना चाहिए। पहला गुण, फटाफट रिवीजन कर रहा है, स्वभाव की प्राप्ति, संपूर्ण कर्मों के नाश की और अनंत ज्ञान की प्राप्ति। ये तीन लक्षण जिसमें होते हैं उसको परमात्मा कहा गया है। फिर दूसरी गाथा में ये जो ग्रंथ लिखा गया है, इस ग्रंथ के लिखने में कारण क्या है? तो निमित्त और उपादान की चर्चा हमने की है। उपादान क्या कहलाता है? आत्मा की जो शक्ति होती है उसको उपादान कहते हैं, और निमित्त जो है बाहर की जो शक्ति होती है, शरीर आदि की शक्ति होती है, अन्य पदार्थों की जो शक्ति होती है उसको निमित्त कहते हैं। निमित्त और उपादान के मिलने से क्या हो जाता है? कार्य की सिद्धि हो जाती। कोई भी कार्य हो, चाहे सांसारिक हो चाहे पारमार्थिक कार्य हो, दोनों के लिए निमित्त और उपादान की आवश्यकता होती है। अब हमें शुद्ध आत्मा बनाना है अशुद्ध से, तो हमें कौन-कौन से निमित्त चाहिए है? सुद्रव्य, सुक्षेत्र, सुकाल, सुभाव और सुभव, ये पांच सु सु हमें चाहिए है। इनके माध्यम से जो अनादिकाल की हमारी आत्मा अशुद्ध है वो शुद्ध पने को प्राप्त हो जाती है। ठीक है, उदाहरण किसका दिया है? स्वर्ण पाषाण का उदाहरण, सोने का नहीं दिया, स्वर्ण पाषाण का उदाहरण दिया। अब हमने व्रत ले लिए, महाराज जी की क्लास में आए, महाराज जी के प्रवचन सुने, प्रवचन सुन करके ज्ञान तो प्राप्त कर लिया, अब आचरण हमने ले लिया। आचरण में हमें व्रत, नियम, संयम आदि लेने की भावना हुई। तो आपने कहा महाराज जी हम व्रत तो ले ले, नियम ले ले, लेकिन इससे क्या फायदा है? क्या फायदा है इससे, व्रत लेने से? तो तीसरी गाथा में कह दिया है कि जो व्रतों का पालन करता है वो देवपने को प्राप्त होता है, और जो व्रतों का पालन नहीं प-, करता है वह नरक पने को जाता है, नरक में जाता है। इसलिए हमने ये ले लिया कि हम तो व्रतों का पालन करेंगे, कैसे भी हो। जब छोटे-छोटे से जीव छोटे-छोटे से नियम पालन करके उच्च गति को प्राप्त हुए हैं, तो हम तो बहुत बड़े जीव हैं, कम से कम पाँच फुट छः इंच के तो हैं, कोई कोई दस इंच को होगा, कोई कोई सात फुट के होंगे, नहीं होंगे। कैसे कह दिया कि हम बहुत छोटे-छोटे हैं, बहुत बड़े-बड़े हैं। छोटे-छोटे नियम एक दिन बहुत बड़े हो जाते हैं और घुटनों के बल चलते चलते पैर खड़े हो जाते हैं।
बच्चा चलता है तो पहले घुटनों के बल चलता है, लड़खड़ाता है, गिरता है, उठता है, और फिर बाद में धीरे धीरे घुटनों के बल चलते चलते पैरों पर खड़ा हो जाता है। उसी प्रकार से छोटे छोटे से नियम हमारे जीवन में बहुत कार्यकारी होते हैं। तो हमने नियम ले लिए, उन नियमों के माध्यम से मरण को प्राप्त होंगे तो निश्चित रूप से देवपने को प्राप्त होते हैं। उदाहरण दिया, जैसे छाया में बैठने से सुख और शांति की अनुभूति होती है और धूप में बैठने से हमें दुख और तकलीफ होती है, उसी प्रकार से जो हमें व्रत मिले हैं उन व्रतों के माध्यम से हम स्वर्ग के सुखों को प्राप्त कर सकते हैं और अव्रतों के माध्यम से नरकपने को प्राप्त कर सकते हैं। अब इन्हें व्रतों के माध्यम से क्या होता है? स्वर्ग तो मिलता है। क्या स्वर्ग ही मिलता है? नहीं, इन व्रतों के माध्यम से हमें मोक्ष की प्राप्ति होती है। ये धारणा बनाओ। जैसे आप बाजार में गए और वस्त्र खरीदने के लिए गए, तो ये बताओ कोई दुकानदार बैठा हो कपड़े के वस्त्र वाला, वो सबसे पहले व्यक्ति को ऊंची क्वालिटी का वस्त्र बताएगा कि निम्न क्वालिटी का? ऊंची क्वालिटी का वस्त्र बताएगा। साड़ी खरीदने गए, सबसे अच्छी से अच्छी, महंगी से महंगी, सुंदर से सुंदर साड़ी बताएगा। अब बता दी आपको पसंद नहीं आई, फिर उसने थोड़ी कम रेट की बताई, फिर और कम रेट की बताई, आपने पूरा ढेर लगा दिया साड़ियों का। फिर अंत में जाके वो थक गया, पसीना पसीना हो गया। तो दुकानदार क्या कहते हैं, भाई जी आप तो अब ये बता दो तुम्हारे पर्स में कितने रुपया है, हम उसके आधार पे साड़ी बताएंगे। आपने ढेर लगा दिया और आपको साड़ी पसंद नहीं आई, अब तो तुम पैसा बता दो के आधार पे हम साड़ी, ऐसे करते हैं ना। तो सबसे पहले ऊंची क्वालिटी का बताते हैं। तो यहाँ पर भी आचार्यों ने कहा है कि आपने व्रत लिए हैं, उन व्रतों का फल क्या है? तो उन्होंने कह दिया मोक्ष फल मिलने वाला है, उत्कृष्ट पने की प्राप्ति होने वाले। अब नहीं मिल रहा है मोक्ष, तो उन्होंने कह दिया यदि मोक्ष नहीं मिलता है तो स्वर्ग तो आपको मिलेगा ही, क्योंकि जो व्यक्ति अपने सिर पर दो कोस लेकर के भार को ले जा सकता है, क्या वही व्यक्ति आधा कोस नहीं ले जा सकता है? जो व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है, क्या वह स्वर्ग नहीं जा सकता है? जा सकता है। जब मोक्ष नहीं मिल रहा है तो स्वर्ग जा सकता है, ठीक है ना। इस प्रकार से अब जैसे कहीं पर भी कुल्लू मनाली जा, कहाँ क्या कहलाता है, अब हम ब्याह भव नहीं है तो हमें मालूम नहीं है कहाँ जाते शादी के बाद।
कुल्लू मनाली है, कश्मीर है। अब शादी के बाद वहीं जाना चाहिए, अब किसी की कैपेसिटी नहीं है तो फिर क्या करते वे कुंडलपुर के गार्डन में चले जाते हैं, वहाँ चारों तरफ हरियाली है, तो वे यही समझ लेते भैया कुल्लू मनाली नहीं जा रहे हैं तो चलो अपन कुंडलपुर चलें। कोई शिखर जी नहीं जा पा रहा है तो द्रोणगिरी जा कर के भावना करता है कि हम तो शिखर जी हुआ है, अब वहाँ तक नहीं जा पा रहा है तो यही आसपास में जा कर के करते कि नहीं। अब कोई मोक्ष नहीं जा रहा है तो स्वर्ग में ही संतुष्टि कर लेता है। अगला बताया अब स्वर्ग के जो सुख है वो सुख कैसे होते हैं? तो उन्होंने कहा स्वर्ग के सुख है इंद्रियों से, इंद्रियों के गोचर होते हैं, इंद्रियों के द्वारा भोगे जाते हैं, दुखों से रहित होते हैं, और कैसे होते हैं? दीर्घ काल तक भोगने योग्य होते हैं। ये तीन विशेषताएं स्वर्ग के सुखों की बताई गई है। हाँ,
जैसे कई लोग व्रत करते हैं और व्रत करने के बाद भी कषाय रहती है तो उनको फल मिलता है।
फल तो मिलता है, व्रत का फल तो मिलता है, लेकिन जितना मिलना चाहिए उतना नहीं, बट्टा लग जाता है।
वो स्वर्ग तक जाते हैं।
हाँ बिल्कुल। अब जो मोक्ष जाना चाह रहे हैं, व्रत पालन निर्दोष पालन करने हैं, मोक्ष जा रहे हैं, अब उन्होंने गुस्सा कर ली, मायाचारी छल कपट कर दी, तो व्रत का फल तो मिलेगा लेकिन थोड़ा कम हो गया, वे स्वर्ग चले जाएंगे, ऐसा हो सकता है। उसको भी लगेगा निमित्त, इसलिए निमित्त और उपादान दोनों हैं। निमित्त बाहर ही है, उपादान आपके में भी कटौती होगी और उसके में भी कटौती होगी, दोनों में होगी। अगला देखिए, वासना मात्रमेवैतत् सुखम दुखम च देहिनाम तथा ह्युद्वेजयन्ते ते भोगा रोगा इवापदि। कल इस गाथा को हमने पढ़वा दिया था, अर्थ नहीं बताया। जो हमें सुख और दुख प्राप्त होता है किसके द्वारा होता है? इंद्रियों के माध्यम से। किसके माध्यम से हो रहा है? जितने भी संसार के सुख हैं और दुख हैं, ये पांच इंद्रियों के द्वारा मिलते हैं। तो क्या ये वास्तव में हमें सुख देती है इंद्रियां? नहीं। ये सुख जो मिल रहा है ये भ्रम मात्र है। जो दुख मिल रहा है ये भ्रम मात्र है। भ्रम का मतलब है हकीकत नहीं, वास्तविक नहीं, असली नहीं है, ये सब झूठा है। अब जैसे हम आपसे कहें गर्मी बहुत पड़ रही है, हैं? और रात्रि में उल्टा पलटी करते हैं आप, तो आपने क्या किया, कूलर चालू कर लिया।
कर लिया। आ, क्या आनंद की प्राप्ति हो रही है, ऐसा लग रहा है जैसे स्वर्ग में पहुंच गए। रात में कुंभकर्ण की नींद में सो गए, घुर्राटे मार करके सो गए, बारह घंटे सोए। अब सोए आनंद की अनुभूति के साथ सोए, सुख के साथ में सोए, और जब सुबह उठे एड़ाई मुर्राई लेने लगे। एड़ाई मुर्राई जाते हो, आ, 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 ऐसे करने लगे, अरे क्या हो रहा है मालूम नहीं, पैरों में दर्द हो रहा है, हाथ पांव में खिंचाई हो रही है, कजन क्या होगा है रात में कोई भूत प्रेत कर गए, क्या कर गए, होता है कि नहीं बताओ। रात भर तो आप सुख चैन से सोए और सुबह हाथ पैर में दर्द होने लगा, खिंचाई होने लगी, पानी की कमी जैसे लगने लगी। किसके कारण हुआ? जो कूलर की हवा थी उसने रात भर आपको सुख से सोने दिया, और जैसे ही सुबह हुआ तो उसी कूलर की हवा ने आपको दुख पैदा कर दिया। किया कि नहीं? यदि सुख पैदा होता तो आपको दिन भर सुख की अनुभूति बनी रहना चाहिए, लेकिन बारह घंटे तो आपको सुख प्राप्त हुआ, लेकिन उसके बाद आपको दुख की प्राप्ति हो गई। हो गई कि नहीं बताओ? मोबाइल आपने खरीदा, चालीस पचास हजार का, एक लाख का मोबाइल खरीदा, खूब आनंद की अनुभूति हुई, और चोरी हो गया तो, चोरी हो गई तो उसी मोबाइल ने आपको सुख की अनुभूति की और वही मोबाइल चोरी हो गया तो उससे दुख की अनुभूति हो गई। हो गई। तो क्या ये वास्तव में सुख था? वास्तव में दुख था? नहीं था। यदि वास्तव में सुख होता तो हमें अनंत काल के लिए प्राप्त होता। यदि वास्तव में दुख होता तो हमें तैंतीस सागर तक दुख प्राप्त होता। फिर उसमें एक क्षण के लिए भी सुख की अनुभूति नहीं होना चाहिए। लेकिन ना सुख, सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख होता है, स्थायी कोई भी प्राप्त नहीं होता। कैसे प्राप्त होते हैं जे? तो कहते हैं जैसे कोई व्यक्ति है और उसको कोई रोग हो गया है, तो रोग होने के बाद में वो सुख की अनुभूति करता है कि दुख की? दुख की अनुभूति करता है कि नहीं? तो रोग हो जाने पर जिस कारण से उसको व्याकुलता होती है, परेशानी होती है, उसी प्रकार से संसार के इंद्रियों के द्वारा प्राप्त जो सुख और दुख हैं वे रोग के समान हमें व्याकुल करते हैं, दुखी और परेशान करते हैं। आई समझ में? चाहे सुख हो और चाहे दुख हो, ऐसा नहीं सुख है तो वो हमें आनंद की प्राप्ति कराता हो, और दुख है तो वो हमें परेशानी में डालता नहीं, सुख भी दुख का कारण बनता है। महाराज श्री ने कल कहा था ना, जिसमें आप सुख मान रहे हैं यही सुख आपके लिए दुख का कारण बन सकता है। और हमने उदाहरण दे दिया, कूलर है, उसकी हवा आपको सुख की अनुभूति करा रहे हैं, लेकिन वही कूलर आपको दुख की अनुभूति करा देता है। अब यह जो ज्ञान हमें प्राप्त हुआ है, ज्ञान क्यों नहीं प्राप्त हो रहा है, किसके कारण नहीं हो रहा है, ऐसी कौन सी बात है? तो आगे गाथा देखेंगे। मोहेन संव्रतम ज्ञानम स्वभावम लभते नहीं, मत्तः पुमान पदार्थानां यथा मदन को द्रवै। मोहेन संव्रतम ज्ञानम स्वभावम लभते नहीं, मत्तः पुमान पदार्थानाम पदार्थानाम यथा मदन को द्रवै। पढ़ो एक साथ। क्या कहा आचार्य पूज्यपाद स्वामी, क्या कहते हैं कि जो मोहेन संव्रतम ज्ञानम, जो हमारा ज्ञान है, सम्यक ज्ञान है, केवल ज्ञान है, वो सम्यक ज्ञान केवल ज्ञान किसके द्वारा ढका हुआ है? मोह के द्वारा ढ-, ढका हुआ है। अब और उस मोह के द्वारा ढका हुआ ज्ञान क्या नहीं करने दे रहा है हमें? स्वभावम नहीं लभते। हाँ, हमें अपने स्वभाव की प्राप्ति नहीं होने दे रहा है, हमें अपने आत्मा की जानकारी नहीं होने दे रहा है। हमारी आत्मा कैसी है, किस प्रकार से है, कितने गुण हैं, इन सब व्रतों के, इन सब बातों की जानकारी हमें प्राप्त क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि मोह ने हमारे ज्ञान को ढक लिया है। ज्ञान के ऊपर कौन सा पर्दा पड़ा हुआ है? मोह रूपी पर्दा पड़ा हुआ है। और जैसे ही मोह रूपी पर्दा दूर हुआ तो हमारा ज्ञान केवल ज्ञान का रूप धारण कर लिया। एक पुराण ग्रंथों में एक कथा आती है, और वो कथा ये है कि एक मुनि महाराज थे, शिवभूति मुनि महाराज। सुना है नाम?
कहते हैं कि उनके गुरु महाराज ने शिवभूति मुनि महाराज को इतना पढ़ाया, इतना पढ़ाया, इतना पढ़ाया, दिन रात पढ़ाते थे, लेकिन उनको एक अक्षर का भी ज्ञान नहीं हुआ। आप लोगों को तो हमने चोटी का विद्वान बनाने की वो कोशिश, लेकिन उनको पढ़ाने के बाद एक अक्षर का ज्ञान नहीं हुआ। गुरु ने भी खूब मेहनत की, ऐसा नहीं शिष्य ने ना की हो, शिष्य ने भी खूब मेहनत की और गुरु ने भी खूब मेहनत की, दोनों ने मिलकर के मेहनत की, लेकिन गुरु की मेहनत पर पानी फिर गया, शिष्य को णमोकार मंत्र तक नहीं आया। अब क्या हुआ, दुखी हो गए, परेशान हो गए। और एक दिन वो आहार चर्या के लिए निकल रहे थे। आहार कर चलते चलते उन्होंने क्या देखा, एक तालाब के किनारे एक महिला दाल धो रही है। और जैसे ही दाल धोते हुए इस महिला को देखा, उसके रूप रंग को नहीं देखा, उसके वस्त्रों को नहीं देखा, जो क्रिया कर रही थी उस क्रिया को उन्होंने देखा और खड़े हो गए। उनका जो एंटीना था वो सीधा हो गया। जी एंटीना है हम लोगों का, संकेत बताता है कि महाराज जी आहार चर्या के लिए उठ गए, सीधा खड़े हो गए और सीधा खड़े हो गए और कहने लगे, अरे हमारे गुरु महाराज जी तो बता रहे हैं कि शरीर अलग है और आत्मा अलग है, छिलका अलग है और दाल अलग है। यही बात तो हमारे गुरु महाराज कह कह करके मर, मर गए, नहीं मतलब परेशान हो गए और हमें ज्ञान नहीं आया। और आज हमें ज्ञान आ गया कि आत्मा अलग है और शरीर अलग है। खड़े हो गए, आत्मस्थ हो गए और अंतर्मूर्त नहीं हुआ, केवल ज्ञान की प्राप्ति हो गई। क्या सुना, यहाँ जिंदगी ग्रंथ पढ़ते हो गए और णमोकार मंत्र नहीं याद हुआ, और उस उदाहरण को देख करके कि दाल अलग है और छिलका अलग है, उसी प्रकार से हमारी आत्मा और शरीर भिन्न है, इतना मात्र सोचना था और उन्हें केवल ज्ञान की प्राप्ति हो गई। ऐसा क्या हुआ उसके माध्यम से, उनके ज्ञान के ऊपर जो पर्दा पड़ा हुआ था मोह का, अज्ञानता का, कर्म का, ज्ञानावरणी कर्म का पर्दा पड़ा था, वो कर्म का पर्दा अलग हो गया और कोई बाजार में खरीदने की जरूरत नहीं पड़ी उन्हें, ना देवी देवताओं को बुलाने की जरूरत पड़ी नहीं। जैसे ही केवल ज्ञान हुआ, देवी देवता आ गए, जय जयकार करने लगे। अब उनके गुरु महाराज संत निवास से बाहर निकले, कहने लगे अभी तो सुनसान था, कोई हल्ला गुल्ला नहीं था, और जी अचानक शोरगुल कैसे हो रहा है? तो देखा आकाश मार्ग से देवी देवता जा रहे हैं और जय जयकार लगा रहे हैं। तो उन्हें ज्ञान हो गया कि किसी को केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो देवी देवता ऊपर से जा रहा है, वे नीचे से जा रहे हैं कि चलो भी अपन भी उस केवल ज्ञान में सम्मिलित हो जाएं। अब तालाब किनारे खूब भीड़ भाड़ लगी, भीड़ भाड़ लगी। अब कैसे क्या करें? महाराज पहुंचे तो लोगों ने कहा महाराज आ रहा है, महाराज आ रहा है। हम लोग भी ऐसे ही जब बड़े महाराज जी निकलते खूब भीड़ भाड़ रहती है, हमारे को कोई पूछ परख नहीं करता है, तो हमारा भी कहने लगाता है महाराज आ रहा है, महाराज आ रहे हैं, भैया दूर हो। तो अपने आप लोग दूर हो जाते हैं, कोई नहीं आ रहा तो पदम सागर आ रहे थे। वे खुद कहने लगे महाराज आ रहा है, महाराज आ रहा है। अब कोई नहीं व्यवस्था कर रहा तो हम और अपनी खुद की व्यवस्था करने लगे। तो वहाँ पर जाकर कहा महाराज आ रहा है, महाराज आ रहा है, तो सब आजू बाजू में हो गए। और महाराज जैसे ही भीड़ भाड़ में अंदर पहुंचे, अरे जो तो हमारी रोज चेला है और हमें जिंदगी पढ़ाते हो गए, इसको नमोकार मंत्र याद नहीं हुआ और जो इसको केवल ज्ञान की प्राप्ति हो गई। पहले तो उन्होंने देखा, सोचा कि शायद हम स्वप्न देख रहे हैं, आंखों को मीड़ा, पूछा पाछी की, तो उन्होंने कहा ये स्वप्न नहीं, ये हकीकत है और आप ही को चेला है। और गुरु गुड़ई रहे और चेला शक्कर बन गए। क्या गुरु गुड़ई रहे और चेला शक्कर बन गया? गुरु को केवल ही ज्ञान नहीं हुआ और चेला एक कदम आगे बढ़ करके और केवल ज्ञान को प्राप्त हो गया। साष्टांग हो गए, नतमस्तक हो गए चेला के चरणों में। क्या सुन रहे हो? ये जैन दर्शन है। कैसा लग रहा है? है? कैसा लग रहा है इस घटना को सुन करके? पदम सागर वहीं के वहीं बैठे रहे और तुम लोग आर्यिका मुनि बन के और सबसे पहले मोक्ष चले जाओ। ये ध्यान रखियो, यहाँ गुरु और शिष्य का संबंध नहीं रहता है। कब कौन से कर्म नष्ट हो जाए और कौन आगे बढ़ जाए। इसलिए यहाँ क्या है कि हमारे ज्ञान के ऊपर पर्दा पड़ा है मोह का, जिसके कारण हमें अपनी आत्मा का ज्ञान नहीं हो रहा है, हमारा क्षयोपशम नहीं बढ़ रहा है। कैसे नहीं बढ़ रहा है? तो उनने उदाहरण दे दिया, मत्ता पुमान पदार्थानाम यथा मदन को द्रवई। जैसे कोई व्यक्ति नशीले कोदों को खा लेता है। कोदों जानते हैं? हैं?
कोद, जिसका हलवा बनाया जाता है, कोदों का हलवा बनाया जाता है। तो यदि सहजता वाला कोदो हो तो उससे कोई नशा नहीं चढ़ता, लेकिन यदि उसको सड़ा गला दिया जाए तो वो सड़ा गला जो रहता है उसको खाने से नशा पैदा हो जाता है। जैसे शराब का नशा पैदा हो जाता है, उसी प्रकार से नशीले कोदों को खाने से व्यक्ति कैसा हो जाता है? मूर्छित हो जाता है, बेहोश जैसा हो जाता है, उन्मत्त हो जाता है। उसी प्रकार से मोह रूपी शराब को पी करके यह व्यक्ति भी उन्मत्त हो जाता है। छह डालाकार ने कहा है, मोह महामद पियो अनादि, भूले आप को भर मत वादे। कौन सी शराब पी रखी है इसने? मोह रूपी शराब पी रखी। कौन ने? पदम सागर ने। कौन ने? हम सभी संसारी जीवों ने, उसमें हम भी आ जाएंगे। सभी संसारी जीवों ने मोह रूपी शराब को पी रखा है, नशीले कोदों को खा लिया है, जिसके ऊपर उसके ऊपर नशा चढ़ गया है, और उस नशे के कारण कौन माँ है, कौन बहन है, कौन पत्नी है, कोई भी ज्ञान नहीं है। उसी प्रकार से मोह रूपी पर्दा हमारे ऊपर पड़ा है, उसके कारण हमें ज्ञान नहीं हो रहा है। अब कैसे ज्ञान नहीं हो रहा है? तो अगली गाथा देखें। बपुर्ग्रहम धनम दारा पुत्रा मित्राणि शत्रवः सर्वथान्य स्वभावानि मूढ़ः स्वानि प्रपद्यते। बपुर ग्रहम धनम दारा पुत्रा मित्राणि शत्रवा सर्वथान्य सर्वथान्य स्वभावानि स्वभावानि मूढ़ः स्वानि प्रपद्यते। पढ़ो। हाँ, अब मोह के कारण मोह रूपी शराब को पी करके यह संसारी प्राणी क्या करता है? बपु, बपु माने शरीर, गृहम माने घर, धनम माने धन, रुपया पैसा मकान आदि धन, दारा माने स्त्री, पुत्रा माने पुत्र, मित्राणी माने मित्र और शत्रवा माने शत्रु। सर्वथा सब तरह से अन्य स्वभावानी, ये जितने भी हैं सब अन्य स्वभाव वाले हैं। किसकी अपेक्षा? हमारी आत्मा की अपेक्षा इनका स्वभाव भिन्न है, अलग है। लेकिन मूढ़ा, मूढ़ा माने मूर्ख व्यक्ति क्या करता है? प्राणी इन्हें स्वानी प्रपद्यते, इन्हें अपना समझता है। क्या ये जितने भी नाम गिनाए हैं, शरीर है, घर है, धन है, स्त्री है, पुत्र है, मित्र है, शत्रु है, ये सभी भिन्न स्वभाव वाले हैं, अलग स्वभाव वाले हैं। इनकी चाल चलन अलग है, इनका उठना बैठना खाना पीना सब कुछ अलग है। सब कुछ अलग होते हुए भी यह इनको अपना मानता है। इसलिए कौन सी कैटेगरी में आ गए आप? मूर्ख। किसकी कैटेगरी में आ गए? हम नहीं कह रहे हैं, आचार्य पूज्यपाद स्वामी कह रहे हैं कि आप सभी लोग मूर्ख हैं। क्यों हैं? क्योंकि जो पराये हैं, तुमने पराओं को अपना मान लिया है, इसलिए अब अपना नहीं मानना है। ये पराये हैं, मोड़ा मोड़ी जाने, उनको काम जाने। तुम तो अपने आप को देखो, अपनी आत्मा का कल्याण करो, अपना लोटा छानो, दूसरे के लोटा छानने की कोई आवश्यक, जितना कर्तव्य था कर दिया। दिग्देशेभ्यः खगा एते संवसन्ति नगे नगे स्वस्वकार्यवसाद्यन्ति स्वस्वकार्यवसाद्यन्ति देशे दिक्षु प्रगे प्रगे। दिग देशेभ्या देशेभ्या खगा एत सम बसंती नगे नगे स्व स्व कार्य वसा ध्यांति ध्यांति दा में या मिला है, ध्यांति देशे दिक्षुप प्रगे प्रगे। इसका अर्थ क्या है? समय हो रहा है। दिग देशेभ्या, दिग माने क्या होता है? दिशा होती है, और देशेभ्या माने देश होता है। तो दिशाओं और देशों से एत माने आकर, खगा, खगा माने क्या होता है? पक्षी। कहाँ कहाँ से पक्षी आ रहे हैं?
देशों से और दिशाओं से पक्षी आ रहे हैं। अलग अलग देश से अलग अलग आप देखते होंगे, तालाब के पास में जाकर के देखो तो जो तालाब सूखा पड़ा था, पानी थोड़ा बहुत भरा है और कभी कोई पक्षी नहीं देखे, लेकिन अब देखो विदेशों से आकर के पक्षी उस तालाब के किनारे बैठ जाते हैं, पानी पीते हैं, अपनी भूख प्यास मचाते हैं। तो देश और विदेशों से पक्षी आते हैं, दिशाओं से और विदिशाओं से पक्षी आते हैं। और क्या करते हैं वे सब आकर के क्या करते वे संध्या के का समय पर ठहर जाते किसी वृक्ष पे। इतना कोलाहल होता है, इतना कोलाहल होता है, एक ही वृक्ष पर हजारों पक्षी आकर के बैठ जाते हैं, ची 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 करते रहते हैं। कब तक? जब तक आप सो नहीं जाते। जब आप सो जाते हैं तो वे भी सो जाते हैं। फिर उनका मौन व्रत हो जाता है। मौन होकर के फिर सुबह जैसे ही उठते हैं, सब जहाँ से आए हैं वे सब अपनी अपनी दिशाओं को चले जाते हैं। ये उदाहरण दिया। उसी प्रकार से स्वास्वा कार्य वसादयंती देशे दिक्षु प्रगे। उसी प्रकार से जो परिवार में जो है, माता है, पिता है, भाई है, बहन है, चाचा है, चाची है, ये सब अलग अलग एक ही स्थान से आए का? सबको माए को एक ही है, हैं? मम्मी पापा को सबको माए को एक ही है क्या? सबकी ससुराल एक ही है क्या? सब अलग अलग जगह से आए, कोई स्वर्ग से आए, कोई नरक गति से आए, कोई त्रियंच गति से आए, कोई जबलपुर से आए, कोई दमोह से आए, कोई कहीं से आए, और सब आकर आकर एक स्थान पर मिल गया। और मिल गए, खाए पिए सोए, अपने आनंद मनाया, और आयु समाप्त हुई तो सब इकट्ठे मर गए। नहीं, इकट्ठे नहीं मरते, इकट्ठे नहीं आते, अलग अलग आते हैं और अलग अलग मरते हैं। जाते हैं कि नहीं? हाँ, आप अकेला हो तरे यो कहो इस जीव को। हाँ, मम्मी कहने लगे कि हमें लुवा चलो, कितना कछु कर ले, आप अकेले आए हो अकेले ही जाओगे। आप अकेले जन्म लिया, अकेले ही मरण को प्राप्त करोगे। तो महाराज जी जुड़वा पैदा होते हुए तो संगे संगे आए हैं, तो देख लो दो मिनट का, पाँच मिनट का, एक घंटे का अंतर रहता है, एक साथ नहीं आते हैं, कुछ ना कुछ अंतर उसमें रहता है। और यदि एक साथ पैदा हो जाएं तो ये अपवाद कहलाते हैं, हकीकत नहीं।
कभी कभार हो जाता है, लेकिन सब अकेले आए हैं और सब अकेले जाने, निश्चय की अपेक्षा से अकेले आए हैं और अकेले जाएं। लेकिन व्यवहार की अपेक्षा से देखा जाए तो दो के बिना आते नहीं और चार के बिना जाते नहीं। क्या सुना? माता पिता के संयोग के बिना आ नहीं सकते तुम, ऐसे नहीं आसमान से टपक पड़ो हैं, और चार के बिना जाओगे नहीं। जब तक चार कंधा नहीं लगाएंगे तब तक जाने वाले नहीं। ये व्यवहार नहीं की अपेक्षा से, लेकिन निश्चय नहीं की अपेक्षा से अकेले आओगे और अकेले जाओगे। तो जैसे पक्षी दिशाओं से और विदिशाओं से आते हैं और ठहर जाते हैं, और जैसे ही सुबह होती है सब अपने अपने काम से अपनी अपनी दिशा और विदिशा में चले जाते हैं। उसी प्रकार से संसारी प्राणी परिवार में रह रहा है, माता के रूप में, पिता के रूप में, भाई के रूप में, बंधु के रूप में रह रहा है। तो जब तक सबकी उम्र रहती सब साथ में रहते हैं, और जैसी ही समाप्त हो जाती है सब अपने अपने गति के अनुसार अपने कर्म के अनुसार चले जाते हैं। विराधिका कथम हंत्रे जनाए परिकुप्यति त्र्यंगुलम पातयन पदाभ्याम स्वयं दंडे निपात्यते। विराधिका कथम हंत्रे जनाए परिकुप्यति त्र्यंगुलम त्र्यंगुलम पातयन पदाभ्याम पदभ्याम पदभ्याम स्वयं दंडेन पात्यते। पढ़ो। हाँ, आप क्या बता रहे हैं? विराध का, विराध का माने जो हमारा अपकार करने वाला है, अपमान करने वाला है, जो हमारी बुराई बताने वाला है, ऐसा व्यक्ति हंत्रे जनाए, मारने वाले मनुष्य के लिए कथम परिकुप्यति, क्यों क्रोध करता है? जिसने हमारा अपकार किया है, हमें गाली गलौज की है, मारा पीटा है, और हम क्या करने लगे, उसके ऊपर क्रोध करते हैं। करते कि नहीं? सामने वाले उल्टी सीधी कह रहे हैं। कल प्रश्न किया था ना, क्या किया था कि यदि कोई हमसे लड़ाई झगड़ा करता है, गाली गलौज करता है, तो क्रोध को कब तक सहन करना चाहिए? तो महाराज श्री ने क्या कहा था? जब तक पार्श्वनाथ भगवान ने सहन करो।
तुम पार्श्वनाथ भगवान के भक्त हो कि नहीं? सब हैं भक्त हैं। तो जब तक पार्श्वनाथ भगवान ने सहन किया तब तक तुम कितने भाव तक सहन किया? दस भाव तक। तो तुम्हें दस भाव तक सहन करना पड़ा। जितनी सीमा होती है उतनी सीमा तक हमें सहन करना चाहिए। तो अपकार करने वाला यदि कोई व्यक्ति है तो यदि हम उस अपकार करने वाले व्यक्ति के ऊपर यदि हम क्रोध करते हैं तो ये क्रोध करना आपका बेकार है, निरर्थक है, कोई मतलब नहीं। तो उदाहरण दिया, हमें समझ में नहीं आ रही, कोई हमें गाली गलौज करते रहे, मारा पीटी करते रहे और हम कुछ ना बोले, ऐसे कैसे हो सकता है? हम भी तो कुछ कहेंगे। उन्हें एक पत्थर मारो हम दो पत्थर मारेंगे, उन्हें एक गाली दे हम दो गाली दें, उन्हें हाथ पांव उठाए हम लाते मारेंगे। कछु तो करना पड़ेगा, नहीं तो वो तो हावी होता जा रहा है। तो यहाँ बहुत सुंदर गाथा है, इंपॉर्टेंट गाथा है। तो यहाँ आचार्य पूज्यपाद स्वामी कह रहे हैं कि यदि कोई अपकार करता है और आप यदि इसके ऊपर क्रोध करते हैं तो क्रोध का कोई भी फल मिलने वाला नहीं है। कैसे? तो इन्होंने कहा त्र्यंगुलम पदाभ्याम पातियन। त्र्यंगुलम माने एक फावड़ा होता है, फावड़ा जानते हैं, गिट्टी आदि समेटने वाला, भूसा आदि समेटने वाला। फावड़ा थोड़ा उसमें एक डंडा लगा रहता है, नीचे लोहे का लगा रहता है, थोड़ी चौड़ा रहता है। अब उसको खड़ा करो तो सीधा खड़ा होता है कि थोड़ा तिरछा खड़ा होता है? तो हम लाख कोशिश कर लेना है, उस फावड़े को सीधा नहीं खड़ा कर सकते, थोड़ा सा झुकना ही पड़ेगा उसको। अब तुमने उस फावड़े में थोड़ी सी लात मार दी, पैर मार दिया, अब वो फावड़ा आपकी तरफ गिरेगा कि पीछे की ओर गिरेगा? अपनी तरफ गिरेगा, क्योंकि वो झुका जिस तरफ है उसमें थोड़ा सा धक्का लगा तो वो अपनी तरफ गिरेगा। जैसे आप मंडी में जाओ, वहां पर एक तराजू लगी रहती, बहुत बड़ी तराजू, वो कितनी लकड़ियों पर टिकी रहती है? तीन लकड़ियों पर टिकी रहती है। अब आपने तीन में से एक लकड़ी को अलग कर दिया तो तराजू उस तरफ गिरेगी कि तुम्हारे ऊपर गिरेगी? अपने ऊपर ही गिरेगी। देखो कितना सुंदर उदाहरण दिया। उसी प्रकार से यदि किसी ने गाली गलौज की, मारा पीटी की, कुछ भी किया और तुमने उसको क्रोध कर दिया तो नुकसान किसका हुआ? उसने तो जो किया किया, लेकिन नुकसान तुम्हारा है। एक और उदाहरण, जैसे आप भरपेट भोजन करके किसी के यहाँ गए, और उसने कहा थाली लगा करके छप्पन प्रकार का भोजन करके, थाली में लगा करके आपके सामने रख दिया। अब आपसे कहा कि भोजन कर लो, आपने कहा हम खा के आए, भरपेट है, बहुत मनाया लेकिन आपने एक दाना भी नहीं खाया। अब ये बताओ, वो थाली सजा करके लाया तो थाली तुम रख लोगे कि वो अपनी थाली स्वयं वापस ले जाएगा? सही सही बताइयो, नहीं तो तुम कहो हमारे डब्बा में रख दो, हम घर खा लें। अच्छा माना जाएगा? हैं, वे कहेंगे इनके यहाँ खाने नहीं मिलता इसलिए ये डब्बा में भर के ले जा रहे हैं। अच्छा नहीं, तो उसने थाली लगा करके लाया और आपने उस थाली को स्वीकार नहीं किया, तो जिसकी थाली थी वो थाली उसी की ओर लौट गई। उसी प्रकार से किसी ने आपको गाली गलौज दी, उल्टे सीधे शब्द किए, और आपने उन गाली गलौज को, उल्टे सीधे शब्द को ग्रहण नहीं किया, तो वे शब्द कहाँ जाएंगे? उसी के पास चले जाएंगे। सीधी सी बात है। तो जब कोई हमारे ऊपर अपकार कर रहा है तो हम उसके प्रति क्रोध क्यों कर रहे हैं? हम कुछ नहीं बोलेंगे, अपने आप बड़बड़ाता हुआ वो लौट जाएगा, और हमने बोला फिर ज्वालाएं और भड़क जाएंगी। ठीक है ना? इसलिए कोई भी हमारा उपकार करे, उपकार नहीं करे, अपकार करे, हमारी बुराई करे, हमें गाली गलौज दे, तो अपने कभी भी वो नहीं करना चाहिए। राग द्वेष दुई दीर्घ नेत्राकर्षण कर्मणा अज्ञाना सुचिरम जीवा संसाराब्धौ भ्रमत्यसौ। राग द्वेष, देखो डैश लगा है मतलब आगे पीछे के शब्द जुड़े हुए हैं। राग द्वेष द्वि दीर्घ नेत्रा कर्षण कर्मणा अज्ञानात् सुचिरम जीवा अज्ञानात् सुचिरम जीवा संसाराब्धौ संसाराब्धौ भ्रमत्यसौ भ्रमत्यसौ भ्रमत यसौ। पढ़ो।
हाँ अब देखो, यह संसारी जीव है, यह कैसा है इस संसार समुद्र में? किसके कारण? अज्ञानात, अज्ञानता से। सुचिरम सुचिरम माने अनादिकाल से। क्या कर रहा है? भ्रमति भ्रमति माने भ्रमण कर रहा है। कैसे कर रहा है? तो उदाहरण दिया, राग द्वेष द्वि दीर्घ नेत्राकर्षण कर्मणा। जिस प्रकार से मथानी के द्वारा दही को मथा जाता है तो एक रस्सी से मथा जाता है, लेकिन एक रस्सी में कितने छुड्डा होते हैं? दो छुड्डा होते हैं, है ना? और दोनों छुड्डों को एक साथ खींचते हैं और एक साथ छोड़ देते हैं, ऐसे करते हैं। अब हमने तो कभी मथा नहीं है, क्या करते हैं? हाँ, एक रस्सी को छोड़ा और दूसरे को खींचा, फिर इसको छोड़ा, फिर इसको खींचा, ऐसे करते ना, ऐसे एक्सरसाइज, है ना? तो दो छुड्डा है, रस्सी एक है। उसी प्रकार से जो मथानी होती है, उस मथानी में से दही को मथा जाता है तो रस्सी के माध्यम से होता है। उसी प्रकार से संसारी प्राणी भी अनादिकाल से इस संसार में भटक रहा है, राग द्वेष रूपी दो छुड्डों के माध्यम से ही और अज्ञानता के कारण इस संसार में भटक रहा है। जावाणी के ज्ञान ते सूझे लोका लो, सो वाणी मस्तक नमो सदा। हे जिनवाणी भारती तो जपो जिन रेन, जो तेरो शरणा गए सो पावे सुख चैन। देव जो अरिहंत को गुरु से ओ निर्गंध, दया धर्म पालो सदा यही मोक्ष का।